हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे हैं। चलिए, तो हमारा टॉपिक चल रहा था pronoun, और pronoun में हमने पॉजेसिव pronoun और पर्सनल pronoun के सारे कॉन्सेप्ट्स देख लिए थे। तो जब डायरेक्ट आज का लेक्चर देख रहे हो, पहले अपने पहले के लेक्चर्स को कंप्लीट कर लेना, तभी आज का लेक्चर जो है वो आपको समझ में आएगा। तो पर्सनल pronoun और पॉजेसिव pronoun हमारा कंप्लीट हो गया था। नेक्स्ट हेडिंग बनाइए students, EMPHATIC pronoun. Next heading बनाएंगे EMPHATIC pronoun. ये है नेक्स्ट टाइप आपका pronoun का, EMPHATIC pronoun. इसको जानने के लिए स्टूडेंट्स आपको फिर से मैं बोल रही हूँ, रट्टा नहीं मारना है, सिर्फ वर्ड पे ध्यान दिया करो। EMPHATIC का मतलब होता है to intensify, to intensify something. Intensify का मतलब क्या होता है? जोर देकर कहना, जोर देना, ठीक है। दैट मीन्स कि किसी बात को, किसी बात को अगर हम जोर देकर कहना चाहते हैं या किसी बात को हम इंटेंसिफाई करना चाहते हैं, या फिर मैं बोलूं किसी बात को हम एम्फेसाइज करना चाहते हैं, किसी बात को हम एम्फेसाइज करना चाहते हैं, जोर देकर कहना चाहते हैं, तो उसके लिए हम कौन सा pronoun यूज कर लेते हैं स्टूडेंट्स? EMPHATIC pronoun यूज कर लेते हैं। तो सबसे पहले इनकी पहचान क्या होती है स्टूडेंट्स, वो लिख लीजिए। अगर मैं बोलूं कि अगर मैं किसी भी pronoun के बाद, किसी भी pronoun के बाद क्या लगा दूं, सेल्फ लगा दूं, ये सबसे पहला कॉन्सेप्ट है EMPHATIC pronoun का। मीनिंग हमें समझ में आ गया, जब हम किसी बात को जोर देकर कहना चाहते हैं, कैसे? फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एग्जाम्पल बताती हूँ। जैसे कि मैं बोलूँ कि ये काम मैंने किया, ये काम मैंने किया, या फिर मैं बोलूँ मैं मेरा काम करती हूँ। सिंपल एक नॉर्मल सेंटेंस है कि ये काम मैंने किया या मैं मेरा काम करती हूँ। लेकिन इसके जगह पे मैंने क्या बोला, मैंने बोला मैं मेरा काम खुद करती हूँ, या फिर मैं बोलूँ मैं खुद मेरा काम करती हूँ। दैट मीन्स कि मैंने उसमें एक्स्ट्रा वर्ड क्या डाल दिया, उसमें एक्स्ट्रा वर्ड मैंने खुद डाल दिया। तो अगर मैं उस खुद वर्ड को नहीं भी यूज कर रही थी सेंटेंस में, तो भी तो मेरा सेंटेंस जो है वो पूरा बन रहा था, सेंटेंस मेरा फिर भी कंप्लीट था। तो जब मैंने वो खुद वर्ड लगा दिया, दैट मीन्स कि मैं उस बात पे क्या करना चाह रही हूँ, जोर देना चाह रही हूँ, जोर देकर उस बात को कहना चाह रही हूँ। तो जब एक नॉर्मल से सेंटेंस को, एक नॉर्मल से हमने बात बोली, जब हम उस बात को इंटेंसिफाई करना चाहते हैं, एम्फेसाइज करना चाहते हैं, या मैं कहूँ जोर देकर कहना चाहते हैं, तब हम किन को यूज कर लेते हैं, EMPHATIC pronoun को यूज कर लेते हैं, ठीक है। अब इनके पहचान क्या है, तो सबसे पहले लिखिए स्टूडेंट्स, जब हम pronoun में क्या ऐड कर देते हैं, सेल्फ ऐड कर देते हैं, सेल्फ वर्ड ऐड कर देते हैं, तो ये आपके कैसे EMPHATIC pronoun को दिखाता है, सिंगुलर EMPHATIC pronoun को दिखाता है, जब हम उनके पीछे क्या लगा देते हैं, सेल्फ लगा देते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूं माई सेल्फ, आई का क्या बनेगा EMPHATIC pronoun, my self. ऐसे ही अगर मैं बात करूं ही का क्या बनेगा, हिमसेल्फ, ठीक है। यू का क्या बनेगा, योर सेल्फ, यू का क्या बनेगा? Your self. It का क्या बनेगा? It self, ठीक है। और शी का क्या बनेगा स्टूडेंट्स? हर सेल्फ। तो अगर आप देखेंगे तो ये सारे pronoun ही थे, तो ऑब्जेक्टिव फॉर्म कि himself, yourself, herself, itself, ठीक है। तो हमने एक pronoun में क्या ऐड किया है पीछे? सेल्फ ऐड किया है। और जब हमने सेल्फ ऐड किया है दैट मीन्स कि ये सभी कैसे दिख रहे हैं हमें? सिंगुलर दिख रहे हैं। ये सभी हमें कैसे दिख रहे हैं? सिंगुलर दिख रहे हैं। तो जब हम पीछे सेल्फ ऐड करते हैं तो ये हमारे सिंगुलर EMPHATIC pronoun को बनाते हैं। लेकिन अगर हम pronoun के पीछे क्या ऐड कर दें, pronoun के पीछे अगर हम सेल्व्स को ऐड कर दें, pronoun के पीछे क्या ऐड कर दें? सेल्व्स को ऐड कर दें, तो दैट मीन्स कि वहां पे हम क्या शो करना चाहते हैं? प्लूरल शो करना चाहते हैं, प्लूरल बनाना चाहते हैं। तो जब हम सेल्फ ऐड करते हैं तो सिंगुलर बनता है, और जब हम सेल्व्स ऐड करते हैं तो प्लूरल बनता है। अब क्या हमें बताओ मुझे, माई सेल्फ सिंगुलर के लिए यूज होता है या प्लूरल के लिए? सिंगुलर के लिए। That means I, I singular के लिए यूज होता है, एक ही स्पीकर हो, ठीक है, आई। ऐसे ही मैं ही बोलूं, ही भी सिंगुलर होता है, you singular plural दोनों हो सकता है, तो इसके दोनों बन सकते हैं। इट सेल्फ सिंगुलर होता है तो मैं इसके पीछे सेल्फ नहीं लगा सकती, हर सेल्फ सिंगुलर होता है तो मैं सेल्फ से नहीं बना सकती। लेकिन यू पता है, यू दोनों ही हो सकता है, तो अगर मैं सेल्फ लगा रही हूँ तो दैट मीन्स कि ये यू जो है वो सिंगुलर है, और अगर मैंने इसके पीछे सेल्फ लगाया तो दैट मीन्स कि यहाँ पे यू जो है, दैट मीन्स मान लो मैं पूरी क्लास से बात कर रही हूँ तो मैं क्या बोलूँगी, योर सेल्स। ओके, ऐसे ही अगर मैं बात करूं वी, तो वी हमेशा ही प्लूरल की सेंस देता है, और प्लूरल की सेंस देता है तो इसका जो EMPHATIC pronoun बनेगा वो क्या बनेगा, our सेल्व्स। इसके पीछे मैं कभी भी सेल्फ नहीं लगा सकती क्योंकि वी जो है कभी भी सिंगुलर नहीं होता है। ऐसे ही अगर मैं बोलूं देम सेल्व्स, क्या बोलूंगी, देम सेल्व्स, तो कभी भी देम सेल्फ नहीं होगा क्योंकि दे भी हमें पता है, दे भी एक प्लूरल ही pronoun होता है, तो दे भी हमारा प्लूरल pronoun होता है, तो देम सेल्व्स होगा वो भी हमेशा। ऐसे ही योर सेल्व्स होगा और ऐसे ही अवर सेल्व्स होगा। तो इस बात का आपको स्पेशली ध्यान रखना है। तो यू के तो दोनों ही बन सकते हैं, योर सेल्फ भी और योर सेल्व्स भी। अगर हमें सिंगुलर दिखाना है तो योर सेल्फ, और अगर हमें प्लूरल शो करना है तो योर सेल्व्स। ये हमें पता लगेगा according to the sentence, according to the sentence, ठीक है। तो आ, इसको नोट डाउन कर लीजिए, एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, फिर मैं आगे बात करती हूँ। अब बात आती है कि हमें EMPHATIC pronoun को जो है वो यूज किस तरीके से करना है। तो नेक्स्ट हेडिंग बनाइए, how to use EMPHATIC pronoun, how to use EMPHATIC pronoun. हमें EMPHATIC pronoun को यूज किस तरीके से करना है, ठीक है। तो EMPHATIC pronoun को यूज करने के स्टूडेंट्स दो तरीके होते हैं। या तो हम इस EMPHATIC pronoun को सब्जेक्ट के जस्ट बाद लिख दें, या तो हम इस EMPHATIC pronoun को कहाँ लिख दें, सब्जेक्ट के जस्ट बाद लिख दें, ठीक है।
या तो हम इसको कहाँ लिख दें, सब्जेक्ट के जस्ट बाद लिख दें तो ये EMPHATIC PRONOUN कहलाएगा, या फिर जो हमारा सेंटेंस है उस पूरे सेंटेंस को लिखने के बाद, पूरे सेंटेंस को लिखने के बाद हम क्या लिखते हैं, EMPHATIC PRONOUN लिखते हैं। तो दैट मीन्स कि at the end of the sentence, at the end of the sentence, तो एंड में लिखते हैं। तो दो, दो जगह पे आप EMPHATIC PRONOUN को यूज कर सकते हो, या तो सब्जेक्ट के जस्ट बाद लिख दो, या फिर पूरा सेंटेंस लिखने के बाद उसके एंड में क्या लिख दो, EMPHATIC PRONOUN लिख दो। ठीक है, तो मुझे यहाँ से एक बात बताओ स्टूडेंट्स, जो आपका EMPHATIC PRONOUN है क्या वो कभी भी सब्जेक्ट का काम करेगा? क्या वो कभी भी सब्जेक्ट का काम करेगा? नहीं, वो कभी भी सब्जेक्ट का काम नहीं करेगा। सब्जेक्ट का काम क्यों नहीं करेगा? क्योंकि मैं तो सब्जेक्ट के जस्ट बाद ही इसको लिख रही हूँ, और सब्जेक्ट के जस्ट बाद ही लिख रही हूँ तो सब्जेक्ट तो मेरे पास है ही, तो ये सब्जेक्ट का काम थोड़ी ना करेगा। तो जो ये हम ऐसे बोलते हैं ना कि जब यूँ कहते हैं कि इंट्रोड्यूस योरसेल्फ, अपने आप को इंट्रोड्यूस करो, तो हम स्टार्ट ही क्या करते हैं, माई सेल्फ Milan Singh, तो वो हमेशा गलत होता है, क्योंकि हम EMPHATIC PRONOUN को एज अ सब्जेक्ट यूज नहीं कर सकते। सीधा बोलो, सिंपल बोलो my name is Milan Singh, या फिर बोलो I am Milan Singh, लेकिन कभी भी हमें माई सेल्फ यूज नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसकी दो ही सिचुएशंस हो सकती हैं, दो ही जगह पे हम इसको यूज कर सकते हैं, तो ये हमारे सेंटेंस का सब्जेक्ट जो है वो कभी भी नहीं हो सकता। एक बार इसको नोट डाउन कर लीजिए, फिर हम बात करते हैं एग्जाम्पल्स की। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल चलिए मैं इसको रब कर देती हूँ। अभी जो मैंने आपको बोला था वही लिख रही हूँ मैं आपको सेंटेंस। मैंने आपको बोला कि आई डू माई वर्क, मैं अपना काम करती हूँ। एक नॉर्मल सा सेंटेंस है, नॉर्मल सेंटेंस है, आई डू माई वर्क, एक नॉर्मल सेंटेंस है आपके पास, आई डू माई वर्क। लेकिन इसी सेंटेंस को अगर मैं लिख दूँ आई माई सेल्फ, क्योंकि आई के लिए EMPHATIC PRONOUN क्या यूज होगा, माई सेल्फ, तो I myself do my work, मैं खुद अपना काम करती हूँ। दैट मीन्स कि यहाँ पे इसका मीनिंग आपके पास क्या आ रहा है, खुद, मैं खुद अपना काम करती हूँ। तो दैट मीन्स दोनों सेंटेंस में सिर्फ डिफरेंस किसका है स्टूडेंट्स, इंटेंसिफाई करने का डिफरेंस है। तो मैंने इस EMPHATIC PRONOUN को कहाँ लिखा, सब्जेक्ट के जस्ट बाद, तो ये आपका कैसा pronoun है, EMPHATIC PRONOUN है। या फिर इसी सेंटेंस को मैं लिख सकती थी I do my work, I do my work myself, I do my work myself, meaning दोनों का ही सेम है। तो या तो मैं सब्जेक्ट के जस्ट बाद लिख दूं, या, या फिर जहां पे मेरा सेंटेंस खत्म हो गया उसके बाद इसको लिख दूं, तो ये भी आपका क्या कहलाएगा, EMPHATIC PRONOUN कहलाएगा। अब ये मत सोच लेना स्टूडेंट्स कि ये हमारे सेंटेंस का ऑब्जेक्ट है, नहीं। क्वेश्चन करके देखो, आई डू व्हाट, मैं क्या करती हूँ, मेरा काम। मुझे आंसर में माई सेल्फ थोड़ी ना मिल रहा है, आंसर में तो मुझे क्या मिल रहा है, माई वर्क। तो हमारे सेंटेंस का ऑब्जेक्ट तो यही है, हमारे सेंटेंस का ऑब्जेक्ट तो यही है। माई सेल्फ ऐसा नहीं है कि पीछे चला गया तो ये ऑब्जेक्ट बन जाएगा सेंटेंस का, नहीं, ऐसा नहीं है, क्योंकि ऑब्जेक्ट तो मेरे पास ऑलरेडी गिवन है।
तो ये जो माई सेल्फ है ये एम्फेसाइज करने का ही काम कर रहा है, बात को जोर देकर कहने का ही काम कर रहा है। तो एक बार इसको नोट डाउन कर लीजिए, फिर कुछ और एग्जाम्पल्स लिखेंगे और उसको ध्यान देना। ओके, चलिए, कई बार हमारे दिमाग में एक क्वेश्चन आता है कि प्रायोरिटी किसको देंगे एग्जाम में, प्रायोरिटी किसको देंगे इन दोनों में से, कि भाई इसको सही माने या इसको सही माने। स्टूडेंट्स दोनों ही सही है और कोई भी प्रायोरिटी का खेल नहीं है, दोनों ही बिल्कुल सेम प्रायोरिटी पे हैं। तो जो भी आपको दिया हो वो दोनों ही सेंटेंसेस जो हैं वो बिल्कुल सही होंगे। तो कोई भी यहाँ पे प्रायोरिटी का खेल नहीं है, चाहे आप इसको सब्जेक्ट के बाद लगा दो, चाहे आप इसको सेंटेंस खत्म होने के बाद लगा दो। ठीक है, समझ में आया। लेकिन स्टूडेंट्स अब हमने इसके दो ही यूज पढ़े हैं, तो आपको एग्जाम में एरर कैसे मिल सकता है, ये ऊपर से रब कर देती हूँ मैं, यहाँ लिखती हूँ। अगर आपको सेंटेंस में एरर कैसे मिल सकता है, ऐसे मिल सकता है sentence, I do myself, I do myself my work, I do myself my work. अब हम पहचानेंगे कैसे कि ये चीज़ सही है या नहीं, तो एक बार माई सेल्फ को हटा दो सेंटेंस में से, माई सेल्फ को हटा दो और देखो सेंटेंस सही, सही बन रहा है या नहीं। तो सेंटेंस तो पूरा बन रहा है, आई डू माई वर्क, मैं मेरा काम करती हूँ। तो हमें ये समझ में आ गया कि जो ये माई सेल्फ यूज हो रहा है ये आपका EMPHATIC pronoun है, ये आपका EMPHATIC pronoun है, क्योंकि इसके बिना भी मेरा सेंटेंस जो है वो पूरा बन रहा था। और हमने अभी अभी पढ़ा कि EMPHATIC pronoun की पोजीशंस दो ही हो सकती हैं, कहाँ कहाँ हम यूज कर सकते हैं, या तो ये सब्जेक्ट के जस्ट बाद आना चाहिए और या फिर ये सेंटेंस के एंड में आना चाहिए, लेकिन ये वर्ब के बाद नहीं आ सकता। वर्ब के बाद क्यों नहीं आ सकता, नेक्स्ट जब मैं आपको टॉपिक करा रही होंगी, नेक्स्ट टाइप जो करा रही होंगी रिफ्लेक्सिव pronoun, वहां आपको अपने आप डिफरेंस समझ में आ जाएगा कि वर्ब के बाद इसको लगाने से चीज़ें कैसे चेंज हो जाती हैं। ठीक है, अभी सिर्फ आप इतना ध्यान रखो कि अगर EMPHATIC pronoun है तो उसकी दो ही पोजीशन हो सकती है, या तो सब्जेक्ट के बाद या सेंटेंस के एंड में। लेकिन यहाँ तो कहाँ लिख दिया गया, वर्ब के बाद, तो EMPHATIC pronoun की पोजीशन ये कभी भी नहीं हो सकती। तो इस माई सेल्फ को या तो मैं सब्जेक्ट के बाद लिखूं या फिर मैं सेंटेंस के एंड में लिखूं। तो इस तरीके से हमें एग्जाम में जो है EMPHATIC pronoun का क्वेश्चन देखने को मिलता है। ठीक है, EMPHATIC क्वेश्चन का, EMPHATIC pronoun का क्वेश्चन हमें इस तरीके से देखने को मिलता है। आई थिंक ये बात आपको जो है वो समझ में आ गई है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की अगर मैं बात करूं तो हमने ये देख लिया कि EMPHATIC pronoun को यूज कैसे करना है, हमने ये भी देख लिया कि EMPHATIC pronoun होते क्या है। अब हमें देखना है कि हम इनको यूज क्यों करते हैं, वाई, ठीक है, कि हम इनको यूज क्यों करते हैं, वाई यूज EMPHATIC pronoun, इनको यूज करने की जरूरत क्या पड़ती है, इनको यूज करने की जरूरत क्या पड़ती है। ठीक है, देखिए अब हमारे पास जब जब हम बहुत सारी चीज़ें बोलना चाह रहे हो तब हमें इनकी ज़रूरत पड़ती है। कैसे? जैसे कि मान लो कि किसी की कोई आ, हाँ, कैसे एग्जांपल दूं मैं आपको, चलिए अगर मैं बात करूं तो आपको पता है कि जब कोई किसी भी कंपनी का ओनर है, कोई भी किसी भी कंपनी का ओनर है, तो हमें पता है कि वो बहुत सारे वर्कर्स रख लेता है, अपने बहुत सारे एम्प्लॉयज़ को रख लेता है काम करने के लिए, ठीक है। लेकिन उसके पास कोई ऐसा प्रोजेक्ट आया जो उसके बेस्ट फ्रेंड का प्रोजेक्ट था, जो उसके बेस्ट फ्रेंड का प्रोजेक्ट था, तो उस प्रोजेक्ट के अंदर जो उसके बेस्ट फ्रेंड का प्रोजेक्ट, जो उसके बेस्ट फ्रेंड का काम उसके पास आया, तो वो कहता है कि भाई मैं तो ओनर हूँ, मैं काम नहीं करता, एम्प्लॉयज़ काम करते हैं, लेकिन तू मेरा बेस्ट फ्रेंड है तो ये स्पेशल केस है और मैं तेरा काम करूँगा। तो जब प्रोजेक्ट कंप्लीट होता है तो वो वो जो ओनर होता है कंपनी का, वो अपने बेस्ट फ्रेंड को कहता है कि देख मैंने जो है तेरे प्रोजेक्ट में खुद काम किया है। तो दैट मीन्स कि उसने वहाँ क्या किया, बात को जोर देकर कहने की कोशिश की। और दूसरा कि हम वहाँ क्या दिखाना चाहते हैं कि भाई ये कोई नॉर्मल केस नहीं है कि आपका काम जो था वो एक स्पेशल केस है, नॉर्मली मैं काम नहीं करता, ये स्पेशल केस था इसलिए मैंने काम किया। तो इसलिए हमें किसकी ज़रूरत पड़ी, EMPHATIC pronoun की ज़रूरत पड़ी। एक केस तो ये। दूसरा केस क्या होता है, कई बार हम क्या कहते हैं कि हाँ भाई उसने कोई काम कर दिया, मैं कहती हूँ कि मैंने उसे काम करने के लिए नहीं कहा किया कहा था, उसने खुद वो काम किया है। भाई मैंने नहीं बोला था उसको काम करने के लिए, मैंने उसको काम करने के लिए नहीं बोला था, उसने तो खुद ही काम किया है, मतलब अपनी मर्जी से ही काम किया है। तो वहाँ पे भी हमें किसकी ज़रूरत पड़ी, खुद बोलने की ज़रूरत पड़ी, और खुद ही बोल दिया हमने, दैट मीन्स कि हमने बात को कैसे कह दिया, जोर देकर कह दिया। तो जब हमें ये बोलना पड़ा कि मैंने नहीं कहा उसे कुछ भी करने के लिए, उसने खुद वो काम किया है, तो उस सेंस में भी हमें किसकी ज़रूरत पड़ी, EMPHATIC pronoun की। और जब मैंने कहा कि मैं जनरली काम नहीं करता लेकिन ये स्पेशली स्पेशल केस था, तो उस समय भी हमें किसकी ज़रूरत पड़ी, EMPHATIC pronoun की ज़रूरत पड़ी। तो जब सेंटेंसेस को हम इस तरीके से बोलते हैं, दो तीन तरीके से सेंटेंसेस को बोलते हैं, तो वहाँ पे हमें किसकी ज़रूरत पड़ती है स्टूडेंट्स, EMPHATIC pronoun की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो आई थिंक आपको ये चीज़ें समझ में आई, अगर नहीं भी समझ में आई हैं एक बार वीडियो को दोबारा देखना, फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो मुझे कमेंट करके बताएंगे जरूर। तो नेक्स्ट हेडिंग बना लीजिए स्टूडेंट्स कि हमें EMPHATIC pronoun को यूज़ क्यों करना पड़ता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूं, एक सेंटेंस मैंने सीधा सीधा लिखा, I shall I shall do this work, इस काम को मैं इस काम को करूंगी। I shall do this work, मैं इस काम को करूंगी। एक नॉर्मल सेंटेंस है। कैसा सेंटेंस है, नॉर्मल सेंटेंस है, कोई भी हम जोर देकर बात को नहीं कह रहे। लेकिन इसी सेंटेंस को अगर मैं लिख देती I myself, I myself shall do this work, that means कि इस काम को मैं खुद करूंगी। जो मैंने अभी आपको एग्जांपल दिया कि ओहो मेरा बेस्ट फ्रेंड कोई प्रोजेक्ट लेके आया, मेरा बेस्ट फ्रेंड मुझसे काम कराने आया, तो भाई हाँ इस काम को मैं खुद करूंगी क्योंकि ये कैसा केस है, स्पेशल केस है। तो जब हम कहते हैं कि जनरली मैं काम नहीं करता लेकिन हाँ इस काम को मैं खुद करूंगी, दैट मीन्स कि हम क्या दिखाना चाह रहे हैं, स्पेशल केस दिखाना चाह रहे हैं कि ये जो है स्पेशल केस है, तो उसके लिए हाँ भाई मैं ये काम जो है वो खुद करूंगी। इसलिए हमें किसकी ज़रूरत पड़ी स्टूडेंट्स, किसकी ज़रूरत पड़ी हमें? EMPHATIC pronoun की ज़रूरत पड़ी। तो इसका मतलब क्या हो गया, जब हम किसी बात को टालना नहीं चाहते, किसी काम को टालना नहीं चाहते, वो काम हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो तब हम किसका यूज़ कर लेते हैं, EMPHATIC pronoun का काम कर लेते हैं, यूज़ कर लेते हैं। ऐसे ही अगर मैं बोलूँ कि she, she herself, she herself did that work, she herself did, did that work, तो मैं क्या कह रही हूँ कि वो काम उसने खुद किया, वो काम उसने खुद किया। एक तो ये सेंटेंस निकल के आ गया, जोर देकर कह रहे, एक कह रही हूँ मैंने नहीं कहा था उसको काम करने के लिए, उसने वो काम जो है वो खुद किया, उसने वो काम जो है वो खुद किया। तो मैंने उसको कुछ भी नहीं बोला था करने के लिए, उसने तो वो काम खुद से ही कर दिया, इसलिए भी हमें किसकी ज़रूरत पड़ी, EMPHATIC pronoun की ज़रूरत पड़ी। तो यहाँ पे EMPHATIC pronoun के हमारे पास एक से ज़्यादा मीनिंग निकल के आ सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप इसके आगे जोड़ना चाहो, मतलब ब्रैकेट में याद रखने के लिए लिखना चाहो तो बेशक लिख लो आई डिडंट से, मैंने उसे नहीं कहा, उसने तो काम जो है वो खुद ही किया है, उसने तो काम जो है वो खुद ही कहा किया है, मैंने उसको कुछ भी नहीं बोला। तो I think ये चीज़ें जो हैं वो आपको समझ में आ गई है कि हमें EMPHATIC pronoun को यूज़ क्यों करना है। चलिए, तो ये केसेस हमें समझ में आ गए हैं। इन केसेस के बाद अगर मैं बात करूं आपसे, इन केसेस के बाद अगर मैं बात करूं आपसे तो that is case बच गया हमारे पास योर का। किसका केस बच गया? You pronoun का केस बच गया। तो you pronoun की अगर मैं बात करूं तो you pronoun के लिए हमारे पास सिंगुलर के लिए क्या बन जाएगा? Your self. किसके लिए बन जाएगा? सिंगुलर के लिए। और अगर मैं बात करूं your सेल्स तो हमारे के, हमारे पास केस किसका बन जाएगा? प्लूरल का केस बन जाएगा। हमारे पास किसका केस बन जाएगा स्टूडेंट्स? प्लूरल का केस बन जाएगा, ठीक है। तो अब हमें ये देखना है कि सेंटेंस में हमें कैसे पता लगेगा कि वहां पे your self use करना है या फिर your selves use करना है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूं कि you, you yourself, you yourself should do it, तुम्हें ये काम जो है वो खुद करना चाहिए। तो अब देखो मैंने यू के बाद क्या लगाया है, सेल्फ यूज किया है। यू के बाद अगर मैंने सेल्फ यूज किया है that means कि ये यू कैसा है, सिंगुलर है, एक ही पर्सन है। लेकिन अगर मैं बोल देती you yourselves, you yourselves selves should do it, you yourselves should do it, ठीक है। तो that means कि यहाँ पे यू जो है वो कैसा हो गया, प्लूरल हो गया। तो ऊपर वाले में तो ये सिंगुलर है और जब हमने your सेल्स लगाया तो that means कि यहाँ पे अगर मैं पूरी क्लास को बोल दूँ, सारे स्टूडेंट्स को बोल दूँ कि आपको जो है ये काम खुद करना है, तो that means मैं वहाँ पे यू किसको कंसिडर कर रही हूँ, प्लूरल को कंसिडर कर रही हूँ। और प्लूरल को कंसिडर कर रही हूँ तो मुझे यहाँ क्या लगाना पड़ेगा, सेल्स लगाना पड़ेगा। That means कि ऊपर वाला सेंटेंस भी सही है और नीचे वाला सेंटेंस भी सही है। जब हमें कोई एक्सप्लेनेशन दे ही नहीं रखी यू की, यू की जब हमें कोई एक्सप्लेनेशन दे ही नहीं रखी तो दैट मीन्स कि वहाँ पे योर सेल्फ भी सही है और वहाँ पे योर सेल्स भी सही है। लेकिन अब मैं आपको एक सेंटेंस लिख रही हूँ और मुझे बताना कि वहाँ पे योर सेल्फ आना चाहिए या योर सेल्स यूज़ होना चाहिए या फिर दोनों ही यूज़ हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूँ कि he said, he said to the girls, he said to the girls, you yourself, you yourself should do it, you yourself should do it. तो मैं कह रही हूँ कि उसने लड़कियों को कहा कि ये तुम्हें ये काम खुद करना चाहिए, ठीक है। तो दैट मीन्स कि अब मुझे बताओ यहाँ पे एक लड़की है या एक से ज़्यादा? वही बात है कि मैं एक स्टूडेंट से बात कर रही हूँ या ज़्यादा स्टूडेंट से बात कर रही हूँ क्लास में, समझ में आया? तो यहाँ पे जब गर्ल्स आ गया तो दैट मीन्स ये यू जो है वो गर्ल्स के लिए यूज हुआ है, और ये यू जो है वो अगर गर्ल्स के लिए यूज हुआ है तो दैट मीन्स कि यहाँ पे जो यू है वो कैसा है आपका, प्लूरल साउंड कर रहा है, प्लूरल है ये यू, और प्लूरल है तो यहाँ पे सेल्फ की कोई सिचुएशन नहीं बनती, यहाँ आपको क्या लगाना पड़ेगा स्टूडेंट्स, योर सेल्स यूज करना पड़ेगा। तो जब हमारे पास यू की कोई एक्सप्लेनेशन नहीं थी, कोई एक्सप्लेनेशन नहीं थी तो दोनों ही सही थे, योर सेल्फ भी और योर सेल्स भी। लेकिन यहाँ हमें पता है कि जो ये यू यूज हो रहा है आगे वो गर्ल्स के लिए यूज हो रहा है और गर्ल्स प्लूरल नाउन है तो प्लूरल के लिए यू, यू यूज हुआ है, तो यहाँ पे यू जो है वो प्लूरल है, तो यहाँ पे हमें योर सेल्स करना पड़ेगा, योर सेल्फ यहाँ पे जो है वो गलत हो जाएगा, ठीक है। एक और सेंटेंस अगर मैं आपको बोलूँ लिखना, उसमें भी मुझे बताना कि वहाँ क्या यूज होना चाहिए, योर सेल्फ आना चाहिए या फिर योर सेल्स आना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूँ कि all of you, all of you should, all of you should do this work, do this work yourself, all of you should do this work yourself. That means आप सभी को ये काम जो है वो करना, खुद करना चाहिए। तो all of you, all of you का मतलब क्या हो गया, अगर एक ही पर्सन होता तो मैं खाली यू ही बोल देती, लेकिन ऑल ऑफ यू का मतलब क्या हुआ कि मैं ज़्यादा लोगों से बात कर रही हूँ, और ऑल ऑफ यू यहाँ पे प्लूरल साउंड कर रहा है, प्लूरल दिख रहा है हमें, तो यहाँ पे योर सेल्फ की कोई सिचुएशन नहीं है, यहाँ हमें क्या लगाना पड़ेगा स्टूडेंट्स, सेल्स को यूज़ करना पड़ेगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, एक बार इसको नोट डाउन कर लीजिए, फिर हम आगे बात करते हैं। तो ये चीज़ें जो हैं आपको वो ध्यान रखनी है EMPHATIC PRONOUN को सोल्व करते हुए। तो आई थिंक EMPHATIC PRONOUN आपको समझ में आया होगा। ये EMPHATIC PRONOUN के जितने भी क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, जितने भी कॉन्सेप्ट्स आपसे पूछे जा सकते हैं, वो सारे कॉन्सेप्ट मैंने आपको करा दिए हैं, सिर्फ आपको इनको रिवाइज करना है। और स्टूडेंट जिन्होंने वीडियो को शेयर ना किया हो वो वीडियो को शेयर जरूर कर दे, और जिनको पसंद आ रही है वीडियो वो लाइक ज़रूर करें, ठीक है। और चैनल जिन्होंने सब्सक्राइब ना किया हो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आपको वीडियोस ऐसे ही मिलती रहेंगी, लेक्चर्स ऐसे ही मिलती रहेंगे और इसकी कोई भी कॉस्ट नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट ये सारे लेक्चर्स आपको मैं प्रोवाइड कर रही हूँ, ठीक है। तो शेयर करते रहो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स इसका बेनिफिट उठा सकें। आप मुझे टेलीग्राम चैनल पर भी फॉलो कर सकते हो, फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हो, ठीक है। सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे गिवन है, जब आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो वहाँ पे आपको सारी चीज़ों के लिंक जो हैं वो मिल जाएंगे, ठीक है। तो स्टूडेंट्स रिवाइज करते रहिए, बार बार मैं एक ही बात बोलती हूँ, रिवाइज करते रहिए, रिवाइज करने से ही चीज़ें जो हैं वो आपके दिमाग में सेट होंगी, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में हम नेक्स्ट pronoun के नेक्स्ट टाइप के साथ मिलेंगे। चलिए, थैंक यू क्लास।